टेली परफ़र्मेंस BPO सेक्टर का जाना मना नाम है 80 से ज़्यादा कंट्रीज में अपनी सर्विस प्रोवाइड करने वाली टेली परफ़र्मेंस कंपनी में साथे 3 लाग से ज़्यादा एंप्लोईज वर्क करते हैं क्या करती है टेली परफ़र्मेंस कंपनी क्या है तेलीपफ़ेंस का बिजनस मोडल और अगर आप तेलीपफ़ेंस कंपनी में जोब करना चाते हैं तो आपको क्या करना होगा डिसकस करेंगे इस वीडियो में डिटेल्ड केस स्टेडी के साथ तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और इसी तरह के informative वीडियोज के लिए हमारी YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जुरू प्रेस करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों में आज नाम है धिरेंद्र और स्वागते आपका हमारे YouTube चैनल धिरू टॉक्स पर टेली परफेमेंस एक मल्टीनेशनल BPO कमपनी है लाइक TCS, Wipro, Infosys और Genpact इसके फाउंडर है Daniel Julin जिनने 1978 में फ्रांस के पेरिस में एक छोटे से ओपिस से अपनी कमपनी स्टार्ट की और अपने मेहनत और डेडिकेशन की बदोलत इन्होंने आर साल में ही इंटरनेशनल बार्केट में कदम रख दिया 1986 में इन्होंने बेल्जियम और इतली में अपनी सबसिडिरीज ओपन की और 1993 में पूरा यूरेपियन मार्केट कवर करके टेली परफेमेंस अपनी सर्विस युनाइटेड इस्टेट तक ले आई इसके बाद 2001 में इन्होंने मार्केट के फ्यूचर को देखते हुए इंडिया में अपना बिजनेस स्टार्ट किया इंडिया में टेली परफेमेंस की चार ब्रांचेज जेपुर, मोहली, इंदोर और गुरगाव में हैं तो ये तो हुई टेली परफेमेंस की हिस्ट्री और अब हम जानते हैं टेली परफेमेंस क्या काम करती है तो basically teleperformance एक multinational company है जो provide करती है omni channel services means BPO से related services like technical support, data entry, customer care, sales and marketing, back and front office work, social media handling ये सब ये सारे काम teleperformance अपने clients के लिए करके देती है आज teleperformance के 80 countries में 460 से ज़्यादा contact centers available हैं जिन में साधे 3 लाग से ज़्यादा employees work करते हैं अपने clients के demand के according teleperformance में 265 से ज़्यादा language में काम होता है teleperformance के officially data के according इसने 2019 में 6.3 billion dollar का revenue generate किया तो ये तो ही teleperformance के business model की बात आगर आप teleperformance में जोग करना चाते हैं और interview देने की सोच रहे हैं तो आप easily apply कर सकते हैं यहां oral time vacancies available होती है आप नोकरी या indeed.com पर जाकर apply कर सकते हैं जिसका process काफी simple है लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि आप diet working interview के लिए जाएं वो आपके लिए ज्यादा beneficial है और अगर हम बात करें qualification की तो किसी भी BPO के लिए minimum qualification होती है 12th pass इसके अलावा आपका communication skills काफी अच्छी होनी चाहिए और आपके English भी अच्छी होनी चाहिए तो आप किसी भी shift के लिए तयार रहे हैं आपको कोई सी भी shift दी जा सकती है तो दोस्ते इस वीडियो में तो फिलाइल इतना ही और इसी तरह के knowledgeable videos के लिए आप हमारे YouTube चैनल को subscribe करके bell icon जुरू प्रेस कर दें ताकि हमारे हर वीडियो की notification आपको मिलती रहें इस वीडियो से कर दो